हेलो फ्रेंट्स माई नेम इस असे राट और आम बैक विद्मान अधर वीडियो दोस्तों आज क्या बहुत इंट्रस्टिंग टॉपिक में आपके लिए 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 आया हूं आज हम बात करेंगे डीजी सीरीज लोकोमोटीव एंड थ्री फेस इंडेक्शन लोकोमोटीव के कि किस में कितने ज़्यदे फीचर है रहां कि दोस्तों डीजी सीरीज लोकोमोटीव जो होते हैं उनको यह मंसिंगल"- करते हैं कुणकि desbalance καथी के वक्त हम 3-phase नहीं कर सकते DC में 3-phase exist नहीं करता है AC system में single-phase system and three-phase system दोनों exist करते हैं इसलिए हम कभी भी single-phase locomotive नहीं बोलते क्योंकि अगर हम ऐसा बोलेंगे तो single-phase motor का तो कभी यूज होता ही नहीं यह locomotive में इसलिए three-phase locomotive में three-phase induction motor का यूज होता है only और single-phase ना बोल करके हम DC-series motor वाले locomotive बोलते हैं क्योंकि DC-series motor single-phase में exist करती है only अब बात करते हैं motor की इसके उपर अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा क्योंकि बहुत important topic है और इतने सी वीडियो के अंदर है cover-up नहीं हो पाएगा तो DC-series motor और AC-series motor के बीच में comparison करूंगा अगले वीडियो में इस वीडियो में मैं आपको पीचर बढ़ाता हूं लोकोमेटिव के क्या-क्या होते हैं तो इंडर रेल्वे स्टार्टिंग में DC-series motor ही यूज करा करता था सबसे अधा काम्याप भी थी डबलू एपी-4 अभी इंडिया का सबसे सब्से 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 लोकोमेटिव रहा है क्योंकि DC-series motor के अंदर लगी थी स्टार्टिंग में इन ही सब्सेस के लोकोमेटिव रहे उनमें DC-series motor होने लगी और WAP-7 और WAP-5 से पहले जितने भी वैप सीरीज के लोकोमेटिव है उनमें DC-series motor यूज होती थी और डीजल में बात करें रहों WDP-4D से पहले जितने भी अलको लोकोमेटिव या फिर EMD लोकोमेटिव रहे WDM-3D, WDM-1, WDM-2 यह सब भी लोकोमेटिव EMD थे बाट इनके अंदर भी DC-series motor यूज होती थी दोस्तों DC-series motor खराब नहीं है बहुत अच्छा परफोर्मेस देती है इनका सबसे बड़ी खुबी है यही सबसे अजार अदा टॉर्क जिन्रेट कर पाती है एक्सेलरेट जल्दी करती है बट अब आप कहेंगे कि थ्री फेस लोकोमेटिव एसी इंडेक्शन मोटर वाले और भी ज्यादे थे जिन्रेशन देने लगे वह ऐसे हुआ हमने DC-series motor स्टार्टिंग में इसलिए यूज करी विकास मोटर का जो कंट्रोलर होता है t conta system, converter और जो भी driver लगे होते है moeur के speed नहीं हो पाई थी कि उससे घखन भौत तेरी से अपना speed कांट्रोल कर सकें motor की is characteristic के कैन्ठोन कर सकें तो उस वक्त जो होता हमारा यूज होता था, ठायिस्ट्र कंट्रोल थारिस्टर कंट्रोल बेस्ट करणवर्टर आते थे अब थारिस्टर के बाद जैसे पावर एडवांस होगी तो आई जीवीट आ गया अब आई जीवीट के बाद वैसे मॉस्टेट भी आ चुका है लेकिन मॉस्टेट अभी उतना करेंट रेटिंग नहीं दे रहा है लेकिन पर भी काम चल लाए रिचर चल ली यह भी आ जाएगा तो आपको यह देखने को मिलेंगे आगे अगे अडवास्ट ट्रेने वाले यह चोटे से ट्रांजिस्टर की तरह नहीं यह बहुत बड़ा ट्रांजिस्टर होता है और यह टाइप है उसी के टाइप है पावर एलेक् इसके जरीए क्या हुआ पहले डीसी मोटर कंपेटिबल नहीं थी थाइश्टर के साथ तो कंपेटिबल थी पट आईजीवीट के साथ हमें डीसी मोटर के इतना अच्छा परफॉर्मेस नहीं देखने को मिला हमें मिला कि एसी इंदक्शन मोटर जादा अच्छे से काम कर प ब्रेकिंग में तो इंस्टेंटली जो वर्क होता था वो ऊच्छे से तो तो थ्री फेस इंडक्शन मोटर इसी लिए अच्छा एकस्टेयरेशन देपाते हैं इतनी स्पीड देबाते हैं और डीसी से मोटर भी अच्छी दे पाते हैं लेकिन वह इतना नहीं दे पारी थी तो हमने उनको रिमू रिप्लेश कर दिया बट ऐसा नहीं कि डबलु एपी-फोर डबलु एपी-फोर डबलु एपी-फोर खराब है नहीं उसका एक्सिलरेशन भी बहुत अच्छा है बट आपने देखा को कुछ माइनों में वह पीछे रहे जाता ह बट वही बात है इंडक्शन मोटर के साथ बहतर काम कर रहा है तो इनके फीचर में बता दूँ तो डबलु एपी-फोर आपने देखा यह अच्छा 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 प्रक्रेश्टिक पर जब जाना होता है तो इस पीव बहु जल्दी से पकड़ ले ब्रेकिंग भी बहुत अच्छे से हो पा रही थी अब इंडक्शन मोटर की जड़िया और ऐसा कंट्रोल जब मिल गया और डीसी शीरीज मोटर के साथ यही रिजनेरेटिव ब्रेकिंग इतना बहतर नहीं थी तो प्लस पॉइंट यह भी हो गया उपर से मैंटेनेंस जो डी सिस्लिप स्ट्रोल बहुत अच्छा हो पाया आइड़ीवीट रिन ऑना प्लस पॉंट था और आपको स्लिप साफ्ट्रोल का मनलब नहीं पता तो कि मैंने पूरा अक्स्प्लेंट कर रहा है क्ला काम करता है तो और दोस्तों आपने एक और चीज आपने देखा होगा डीजल लोकोमोटीव होते वही इसका इतना ज्यादा अच्छा है और डब्लूडीम फोट डब्लूडीम 3D वगरे जितने भी लोकोमोटीव है इनका इसके मामले में बहुत धीमा है तो यह क्यों हो यह भी इसलिए हो पाया क्योंकि फूरी तरह से वही बात है इसलिए इसका एक्सलरेशन भी इतना जबरदस्त है तो यह जीता जाता एक्जाम्पल है डब्लूडीपी सावन डब्लूडीपी 4 डब्लूडीपी 5 इस चीज का की क्यों इंडेक्शन मोटर यूज होती है आपको कैसा लगा बड़ा इंट्रस्टि पूरी चाता गजआवाटन मोटराँSi क्वाषब बड़ाटनिं का का क्ण manaुड़ा़ाटन सावली पूलूडािन ए पूलूरा फूलूड़ाटन कर दो कर दो कर दो